दोस्तो ओनर 9X भी मेरे हाथ में है, यह ओनर का न्यू स्मार्टफोन है, इससे पहले हम इंडिया में ओनर 90 देख चुके हैं, अब देखो ओनर के अगर हम हिस्ट्री देखते हैं ना, बढ़िया फोन आते थे यार, इंडिया में वो तैल का मचा के रखते थे, जो शोमी, रिय जाना, यह पीछे रहते थे ओनर के, लेकिन इस टाइम पे, जब से ओनर ने इंडिया में कमेक किया है, मुझे ये बात समझने आ रही है, ओनर क्यों नहीं समझवारा इंडिया में कैसी है, पहले ओनर 90 इंडिया में आया, उसका प्राइस रख दिया उठा गे, 35 आर के असप इसको मैंने टेस्ट किया पूरा, अच्छे से यूज करके देखा है, तब मैं आपको यह ओपीनियन दे रहा हूं अपना, भाइसा ये भी अपने प्राइस को जच्टिवाई नहीं करना, अब 26 जार हम कहे के भरेंगे, सोचने वाली बात है, एक एक करके सभी पॉइंट बत है, पर क्या फोन सिर्फ इसलिए ले लेंगे कि ग्रास टोंग है फोन का, अब 26 जार, अगर मैं देखता हूं, कार किसी के पास नहीं है, तो 26 का फोन उनको मिलेगा, 26 जार में पहली बात, मैं इसका डिस्प्ले देखता हूं, वैसे आप देखेंगे, डिस्प्ले दिखने मे इसका बहुती स्ट्रोंग लग रहा है, मुझे मज़ा आया था, मैंने आपको कलरी रील में बताया है भी दा शोर्ट वीडियो में, कि मुझे इसका डिस्प्ले काफी अच्छा लगा, दिखने में अच्छा लग रहा है, बेजल यहां पर काफी कम है, एमोलेट डिस्प्ले है, वन तॉन टियर्स का रिफेश यह भी आपको मिल जाएगा, जब आप कोई कॉन्टेंट देखेंगे न, आप इन्जॉय करेंगे, आपको मज़ा आएगा, कलरी प्रोडेक्शन इसका काफी अच्छा है, और यह पंचोल डिस्प्ले है, कभी बताऊं तो मैं आपको HDR का आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, 1200 निट्स की पीक प्राइट असा जो की बढ़ी आपका साथ देगी, यहां पर मुझे कोई शिकायत नहीं है, हाँ, डिस्प्ले स्ट्रोंग है, कोई टेंशन वाली बात नहीं आएगी, डिस्प्ले स्ट्रोंग है, फोन का कोई दिक्कत कवर लगा होगा पर वो फट जाएगा आपका, डिस्प्ले को दिक्कत नहीं आएगी, दोस्तों आपने हर जिकाप मार्केटिंग देखी होगी, अखरोट तोड़ते होए, कैसे फोन दड़ादर दड़ादर अखरोट तोड़े जा रहा है, तो मैं आपको दादू, हमने भी यह ट्राइ किया, यह आप देखो, हमने भी दरदर यहाँ पर अखरोट तोड़े हैं, लेकिन मैं आपको यह क्लियर कर देता हूँ, यह कांगजी अखरोट होते हैं, जो कि अराम से तूट जाते हैं, आप अगर हाथ में लोग को भी इस तरह जोड़ से दबाऊगे ना, यह बात यहाँ पर अच्छी करी गई है, अगर 6 महिने के अंदर डिस्प्रे किसी कारण वज टूट जाता है, तो फ्री रिप्लेस्मेंट मिल जाएगी आपको, 6 महिने तक, यह बड़िया चीज़ की है, इसके बाद अगर मैं देखता हो ना, इस फोन की परफॉर्मेंस, व अब आप जानते हैं, जो 6 Gen 1 है, यह एक निया प्रोसेसर था, हम रियल्मी 12 में यह चीज़ ओलड़ी देख चुके हैं, इसके मैंने ओंतुत बाइक माट टैस्ट किया ना, इसमें, यहाँ पर स्कोर आते हैं, पांच लाग क्या असपास, उससे मेरे में थो थोड़े कम्मी आई हैं, अब पांच लाग स्कोर आ रहे हैं, प्राइस है 26,000, आप पूरी वीडियो में यह चीज़ ध्यान में रखना, जो बात हो रही हैं, प्राइस के हिसाब से हो रही है, आज की डेट में आपको 25-26 में क्या-क्या चीज़े मिल जाती है ना, वो एक चीज़ है, जिसक हैवी गेमिंग नहीं होगी, लेकिन नॉर्मल गेमिंग आप इस पर कर सकते हैं, वाप पर कोई टेंशन नहीं है, वैसे अगर मैं आपको बता हूँ ना, इस प्रेट में हमें क्या-क्या मिल जाते हैं, तो इस प्रेट में मिल जाते है, स्नैप डेगन 7S Gen 2, तो अराम से ही मि इस रेंज में, और डेमिजरी 7200 तो अराम से ही मिल जाते है, आईकू Z7 Pro अवेलेबल है, वीवो T2 Pro अवेलेबल है, डेमिजरी 8020 मिल जाएगा, मोटर एच 40 अवेलेबल है, तो ऐसे से फोन आपको लिस्ट में मिल जाते हैं, मैं कंबैसन लाओंगा भोज जल्दी, जहां प क्वाल्टी है, और मज़े की बात ही है, जब अब इस फोन को हाथ में लोगे न, फोन आपको बिल्कुल हैवी फील नहीं होगा, हैवी फील नहीं होगा, और साथ में यहाँ पर बैटरी है, 5800 एमेच की, इतनी बड़ी बैटरी के साथ, ऐसा फोन फैक्टर बनाना ना, अप Android 14 यहाँ पर होना चीज़ था, बिकोज अगर आप देखेंगे ना मोटरोला, सैमसंग, रियल्मी, शोमी, इन समिने ना पोको, आउट्रोक्ट दिवोक्स, Android 14 देना स्टार्ट करा हुआ है, तो यहाँ पर Android 13 ने जो की पुराना वर्जन है, एक तो यह चीज़ है, और दो साल क इस फोन में, जो की स्मूथ है, बड़ी आगाम कर रहे है, यहाँ पर आपको कोई शिकायत नहीं होगी, बैटरी में आपको बता चुक हूँ, 5800 डैमेज की हैं यहाँ पर जो की बड़ी बात है, चार्जिंग यहाँ पर है, 33 वोट की, चार्जर बोक्स में नहीं है, बोक्स साथ में चाहिए, तब आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा, तो अभी तक हम ने जितना देखा, आपको समझा गया होगा, यहाँ पर कोश्ट कुटिंग काफी चगा की गई है, एक डिस्प्ले स्ट्रोंग देने के लिए, अगर हम मैं बात करता हूँ, ओडियो क्वाल सा दे दी है, ऐसा नहीं है कि आपको experience वहाँ पर बढ़िया होगा गाने सुनने का, क्योंकि मैंने कई फोन देखे हैं जब सिंगल होता है, लेकिन उसकी ट्यूनिंग होती है, सेप्रेशन होता है म्यूजिक का, वो काफी बढ़िया रहता है, यहाँ पर वह चीज नहीं है, तोरा फ्लैट सा भी लोगा आपको कोई अब गाना सुनेंगे तो, बागे अगर हम कैमरा देखते हैं ना फोन का, रियर में आपको मिलता है प्राइम डी कैमरा, वन सीदो एट मेगा पिक्सल का, जो की बढ़िया है, मैं भी टेस्टिंग करूंग, आपको बताऊंग का कैसा चाहिए आपको क्वालिटी फोटर में जैसी मर्ची दिखती हो, जूम करोगे, डिटेल आपको कोई नहीं दिखने वाली है, दोस्तों मैं यहाँ पर देखना था कैमरा सेंपल, तो मुझे देखकर यह लगा, कि वैसी कैमरा अच्छा है, इंडुईजियला पिक्चर लेखे आपको लगा अच्छी निटेल है, बट फेस पे कम है, लेकि अगर क्लोज अप पोर्टे शोट है, वहाँ पर यह फेस पे भी निटेल अच्छी हमें देर देता है, तो बढ़िया कैमरा है, वैसे प्रैस के हिसाब से थोड़ी इप्रूव्मेंट हो जाए तो और मजा आ जा देख लो सेंपल आप यहाँ आउड़ोर में, बढ़िया रिटेल्टी, अब चलोग कैमरा तो हमने देख लिया कैसा है, बागी दोस्तों, फिंगर्पिन डिस्प्ले के अंदर है, वहाँ कोई दिख करनी, मस्त है, फास्ट है, स्टेवल है, तो यह मिलता है आपको कम्प्ली से दे रखी है, वो अपने प्राइस को जेस्टिफाई नहीं कर रही है, इससे बैटर ओप्शन काफी सा रही है सेम प्राइस पे, अगर मैं आपको नाम लोना ओप्शन का, पहला ओप्शन, जो कि इसको पूरी टक्कर गया, इसको पचार के जा रहा है, पोको एक्सिक्स, ज मिल रही है आपको उस स्मार्टफोन में, डेमेज़ी 8300 अल्टर के साथ, पोको नी चाहिए आपको, कोई बात नहीं, आपको मिल जाएगा, वनप्रस का, वनप्रस नोट सी 3 5G, बाहिस दार का, इसके गवैजन में काफी आ गया है, कैमरा अच्छा, डिस्पे कॉल्टी बल इन एन फिल्म में कोई दिक्कत नहीं है, इतना स्ट्रोंग ग्लास नहीं मिलेगा, लेकिन वाकिजी से बढ़िया मिल जाएंगी आपको, और मैं आपको बताऊं तो, Moto H40, ओल डाउंडर पैकेज, पच्चीज में ही मिल जाएगा वाईसाब, ज्यादा पे नहीं करना बढ़ 140 ओर डिफ्रेश रेट, कर्व डिस्प्ले, तो कितने फोन में गिर्वा हूँ आपको ये बता हुआ, काफी सारे है, आप भी बतारा मुझे कमेंट में, आपके बारे में कोई फोन आ रहा है, जो इस लिस्ट में इस से बैटर निकल के जा रहा है ना, कमेंट करो मुझे आप अब आप बताओ, आप इसके बारे में क्या कहते हैं, मुझे यार लग रहा है, मज़ा नहीं आया इतना प्रैस को देखते हो है, फोन में, यूज करने में अच्छा लग रहा है फोन, लाइट वेट है फोन, बैटरी बड़ी है, वो चीज़े यह आपर काफी अच्छी की ग 20 के अंदर यह आपको और आप से मिल जाएगा, मैं उम्मीद करता हूँ, आपको कुछ हेल्प मिलोगी आज की वीडियो से, हेल्प मिली है, वीडियो को लाइक करो, शेर करो, हम मिलते है किस और वीडियो में, ठैक्स रोचिंग इस वीडियो,